नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरी दोस्त पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपून जानकारी ले करके खजूर के बारे में आज हम सभी जानेंगे और चुहारे के बारे में दोनों के अंतर के बारे में भी जानेंगे और दोनों से होने वाले फायदों के बारे में भी जानेंगे खजूर एक तरह का सूखा में वा है खजूर खाना सबको पसंद आता है क्योंकि यह स्वाद में बहुत ही अच्छा होता है ठंड के दिनों में तो लोग इसे अकसर खाते है खजूर खाना सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद है खजूर विटामिन्स और मिनरल्स का उच्छ सुरोत है यह न केवल आपकी सेहत को बलकि आपके बालूं और तवचा को भी बहुत सारे फायदे पहुँचाता है इसमें कई गुण हैं इसलिए आपको इसे नियमित रूप से खाना चाहिए खजूर को लोग अलग-अलग तरह से खाना पसंद करते हैं कुछ लोग इसे दूध और दही के साथ खाना पसंद करते हैं खजूर के फायदों को देखते हुए इसे मांस पेशियों के विकास के लिए सबसे फायदे मंद माना गया है बुढ़े और बच्चों को इसे पेश्ट बना कर देना चाहिए और यदि वो बिमार हैं या किसी तरह की चोट से उभर रहे हैं तो फिर यह उनके लिए और भी अधिक फायदे मंद होता है आईए जानते हैं सबसे पहले इसके बारे में सबसे पहले जानते हैं छुहारा और खजूर में अंतर क्या होता है खजूर सोफ्ट सेमी सोफ्ट सूखे रूप में उपलब्ध होते हैं वहीं चुहारे खजूर के समान नहीं होते हैं चुहारे में खजूर की तुलना में कम नमी होती है अगर खजूर को एक बंद हवा रहित कंटेनर में रखा जाए तो यह आठ महीनों तक रह सकता है वहीं अगर इसे फ्रीजर में रखा जाए तो यह एक वर्ष तक के लिए एक वर्ष तक ताजा रह सकते हैं वहीं इसे अगर फ्रीजर में रखा जाए तो पांच साल तक ताजा रह सकता है जब कैलोरी की बात आती है तो छुहारों में खजूर की तुल्णा में काफी अधिक कैलोरी होती है 100 ग्राम छुहारे में लगभग 284 कैलोरी होती है वहीं 100 ग्राम खजूर में 142 कैलोरी होती है यदि आप अपने वजन को नियंतरित करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके लिए खजूर बेहतर विकल्ब है कम एनरजी डेंसिटी वाले खाद्यपदार्थ अधिक एनरजी डेंसिटी वाले खाद्यपदार्थों की तूल्णा में कम कैलोरी के साथ साथ अपनी भूक को भी संतूष्ट करने में सहायता करते हैं मैक्रो निूट्रियंट्स ऐसे पोशक तत्व हैं जिनकी आपके शरीर को सबसे अधिक महात्रा में आवश्यक्ता होती है और जिसमें साथ ही प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइट्रेट शामिल है छुहारे और खजूर में मैक्रो निूट्रियंट्स समगरी भिन्न होती है जब 100 ग्राम खजूर में 1.8 ग्रोटीन, 1 ग्राम वसा, 37 ग्राम कार्बोहाइट्रेट और 3.5 ग्राम फाइबर शामिल है जबकि इसी मात्रा के साथ छुहारे में प्रोटीन 2.8 ग्राम, 0.6 ग्राम वसा और 76 ग्राम कार्बोहाइट्रेट इसके साथ साथ 5 ग्राम फाइबर शामि जिनकी आपके शरीर को छोटे मात्रा में जरूरत होती है, जैसे विटामिन और खनीज, खजूर की तुलना में चुहारे केल्शियम और लोहे का एक बहतर श्रोथ है, लेकिन खजूर विटामिन C का एक बहतर श्रोथ है, 100 ग्राम खजूर में 34 मिली ग्राम केल्शियम, 6 ग्राम लोहा और 30 मिली ग्राम विटामिन C होता है, और 100 ग्राम चुहारों में 81 मिली ग्राम केल्शियम, 8 मिली ग्राम लोह और 0 मिली ग्राम विटामिन C होता है, अब आईए सबसे पहले जानते हैं खजूर के फायदों के बारे सबसे पहले तो खजूर के फायदे शरीर को उर्जा देते हैं जी हाँ कई बार हमें बहुत ज्यादा कमजोरी लगने लगती है ऐसे में खजूर खाने से आपके शरीर को तुरंत उर्जा मिलती है यह उन लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है जिन्हें बार बार मीठा ख अच्छा है यह आश्टियो पोरोसिस जैसी बिमारी से होने वाले दर्द को दूर करने में भी मदद करता है खजूर में सेलीनियम, मैगनीज, खौपर और मैगनीशियम होता है जो स्वस्त हड़ियों के विकास में मदद करता है उम्र बढ़ने के साथ लोगों के हड़ियां कमजोर होती जाती है ऐसे में यदि आप पहले से खजूर का सेवन करते रहेंगे तो आपकी हड़ियां लंबे समय तक मजबूत रहेंगी खजूर के लाव वजन को घटाने में भी बिमिशाल हैं बहुत से लोग जो अपना वजन कम करना चाहते हैं वो सूखे मेवे लेने से डरते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि ड्राइफ फ्रूट खाने से चर्वी बढ़ती है लेकिन खजूर के साथ ऐसा कुछ नहीं है इसमें बहुत कम फैट होता है और साथ ही खजूर कोलेस्टरोल फ्री है इसलिए बिना कोई चिंता करे इसकी थोड़ी मात्रा अपने नियमित इस दिन चर्या में आप शामिल कर सकते हैं खजूर और दूध के फायदे खांसी जुकाम में भी बिहद ही लाफकारी होते हैं खजूर सर्दियों में तो और भी फायदे मंद है जब आपको अक्सर खांसी जुकाम की परिशानी हो जाती है ऐसे में एक गलास दूध में जोज रात को सोते समयी से पीने से आपका खांसी जुकाम ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ ये पाचन तंतर को भी बहुत मजबूत करता है। खजूर हमारी तवचा के लिए भी बहुत मजबूत करता है। फ्री रेडिकल्स आपकी तवचा को नुकसान पहुचाते हैं जिससे वक्त से पहले ही आपकी तवचा बुढ़ी दिखाई देने लगती है। खजूर में मौजूद विटामिन C आपकी तवचा को फ्री रेडिकल्स से बचाता है। इससे हमारी तवचा पर जुरियां जल्दी नहीं आती है। इसके साथ साथ खजूर में पोटेशियम पाया जाता है जो बुरे कोलेस्टरोल यानि की LDL को खत्म करता है। इससे श्ट्रोक आने की संभावना कम हो जाती है। खजूर लोह तत्वों का अच्छा श्रोथ है। इसलिए जो लोग एनिमिया के शिकार हैं उन्हें खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए। विटामिन की कमी से आपके बाल कमजोर हो जाते हैं। खजूर में मौजूद विटामिन बी आपके बालों को गिरने से बचाता है और मजबूत बनाता है। खजूर पेट में कैंसर होने की संभावना को भी कम करता है। इसलिए इससे अपनी डेली हैविट में जरूर सामिल कर लेना चाहिए। अब इसके साथ हम जानते हैं कि खजूर खाने से आपको नुक्सान क्या क्या हो सकते हैं। उच्च रक्त शरकरा से बचने के लिए खजूर की खपत को सिमित करें क्योंकि इनमें चीनी का उच्च अस्तर होता है लेकिन सभी प्रकार के खजूर हानिकारक नहीं है सूखे खजूर का उच्च ग्लाइसेमिक सुचकांक होता है हलांकि खजूर फाइवर समगरी से समरिद्ध है और फाइवर वजन घटाने में सहयक है परन्तु अपने आहार में खजूर की एक बड़ी राशी लेने से कैलोरी काफी बढ़ जाती है जिससे वजन बढ़ता है जब आप फाइवर बहुत लेते हैं तो पेट में दर्द होता ह सलफाइड एक रासाइनिक योगिक है जो खजूर की बनावत और चमक बनाये रखने के लिए उसमें डाला जाता है अगर आप सलफाइड के प्रतिश समवेदन शील हैं तो सूजन पेट में दर्द और दस्त जैसी जटिलताएं आपको हो सकती है खजूर में हिस्टामिन कारण होसकता है खजूर में पाया जाने वाला सलिसी मेंर के लख्षनों का का प्रतिश सकता है ज्यादह खचूर खाने से दाएध की सड़न भे आपको हो सकती है बच्चों के लिए खजूर काफी मोटे और कैंशन ये मुश्कील है उनके दां और आत खजूर मोटे और दयन खजूर चबा कर खाने से राहत मिलती है शिगर पतन की समस्या में लागातार खाली पेट तीन महीनों तक खजूर का सेवन करने से इस समस्या से निजात पाई जा सकती है खजूर काफी स्वादिश्ट होते हैं इसलिए इनके नुकसान से बचने के लिए यह जरूरी है कि इन्हें सिमित महात्रा में ही खाया जाए अब आई ये जानते हैं जैसा कि हमने पहले ही कंपेर किया था छूहारे से तो अब छूहारे के फैदों के बारे में जानते हैं खजूर या फिनिक्स डेक्टाइली फेरा सबसे पोष्टिक खादे पदार्थों में से एक हैं जिनका सिवन हम ताजा या सुखाने के बाद कर सकते हैं सुखे खजूर जी से हिंदी में छुहारा के नाम से भी जाना जाता है छुहारे कई तरह की स्वास्ते संबंधी एक प्राकृतिक उपचार माने जाते हैं छुहारे को विटामिन की सोने की खान माना जाता है इसमें विटामिन A, C, E, K, B2, B6, नियासीन और थियामिन सहीत विटामिन की एक विस्तरित श्रिंखला होती है ये विटामिन हमारे स्वास्थ और कल्यान के लिए महत्तोपून ह इसलिए हमारे समग्र स्वास्थे में सुधार के लिए ड्राइ डेट्स का सेवन करना फायदे मंद है छुहारे में लोहे, पोटेशियम, सेलेनियम, मैगनीशियम, फासफोरस और तामबे जैसे सब ही अवश्यक खनीज होते हैं जिनके बिना हमारे शरीर की कोशिकाएं उनक नियमित गतिवीधियां नहीं कर सकती हैं छुहारे के फायदे कबज को ठीक करने के लिए भी बेहत फायदे मंद माने जाते हैं छुहारा में मौझूद फाइबर प्रभावी ढंक से कबज को ठीक करने के लिए जाना जाता है यह मल की मातरा को बढ़ा कर हमारे ब्रिहदांत को साफ कर सकते हैं ये एक रेचक के रूप में कारे करता है और हमारे शरीर के भीतर आतों की मुवमिंट की सुविधा प्रदान करता है छुहारी के लाव हैं हिरदय के लिए बेहद ही उपयोगी जी हाँ एक्सपर्ट के अनुसार हमारे काडियो वास्कुलर सिस्टम यानि कि ह रिदय प्रणाली पर छुहारों का काफी अच्छा प्रभाव पड़ता है छुहारे में वसा की मातरा बहुत कम होती है और इन में किसी भी प्रकार का कोलेस्ट्रोल नहीं होता है इसके अलावा यह हमारे खून में कम घनतव वाले लीपो प्रोटीन या खराब कोलेस्ट्रो में भी मदद करता है चुहारे में सोटियम के मातरा बहुत कम होती है और पोटेशियम अधिक होता है जो हमारे शरीर में रक्त के दबाव को नियंत्रित करने के लिए बड़े पैमाने पर फाइदे मंध होता है इसके हलावा चुहारे के फाइदे पाचन तंतर को मजबूत बनाने के लिए कई शोधोंने बताया है कि ड्राइडेट्स में बहुत ही अच्छे इंटियोक्सिडेंटिव गुन होते हैं जो हमारे पाचन को स्मूथ बनाते हैं और हमारे पेट को स्वस्थ रखते हैं अवशक अमीनो एसिड और घुलन सील और अघुलन सील फा के अलसर हरिदय में जलन और वरिहदांतर सोत जैसे रोगों को ठीक करने में भी फायदे मंद है इसके अलावा चुहारे खाने से मांस पेशियों में ताकत आती है जिहां चुहारों के सेवन से मांस पेशियों की ताकत बढ़ जाती है हमारे दिल के मांस पेशियों पर इनका महत्वपून प्रभाव पड़ता है और छुहारों को हमारे दिल को मजबूत बनाने के लिए भी जाना जाता है गरभवती महिलाओं को नियमित रूप से छुहारों का सिवन करना चाहिए क्योंकि वे गरभाशय की मांस पेशियों को मजबूत कर सकते हैं और बच्चे के जन्म के समय मददगार साबित हो सकते हैं छुहारे खाने के फायदे हैं उर्जा को बढ़ाने के लिए जिहां छुहारे में प्रकृतिक शरकरा यानि कि ग्लुकोज और फ्रुक्टोज की एक बड़ी मातरा होती है जो छुहारे को एक बहुत ही अच्छा उर्जा बुष्टर मानती है इन पोश्टिक फ़लों की सहायता से आप अपनी शारीरिक सहन शक्ति को बढ़ा सकते हैं छुहारे के फायदे तवचा को स्वस्त बनाते हैं छुहारे में मौजूद एंटियोक्सिडेंट गून फ्री रेडिकल्स से लड़ने के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं ये फ्री रेडिकल्स हमारी तवचा की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा सकते हैं और तवचा की समय से पूर्व उम्र बहने का कारण बन सकते हैं हर रोज इनका सेवन आपको फर्म और अच्छी तरह से टून तवचा देता है इस प्रकार तवचा के उम्र बहने की प्रक्रिया को रोका जा सकता है हमारी तवचा को स्वस्थ बनाए रखने के लिए विटामिन A आवश्यक होता है छुहारे विटामिन A का समरिध श्रोत हैं जो तवचा की नई कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ाता है और हमें स्वस्थ और चमकदार तवचा प्रदान करता है नियमित रूप से छुहारे का सेवन करना आपको चीकनी अच्छी तरह से पोशित और उच्छी तवचा प्रदान करता है क्योंकि यह तवचा के लिए आवश्यक सभी महत्तो पूर्ण पोशक तत्वों का एक खजाना है इसके अलावा बालों के विकास में भी बेहद लाफकारी साबित होता है चुहारा चुहारे में मौजूद पैंटो फेनिक एसीड या विटामिन बीप फाइव बालों को स्वस्थ बनाये रखने के लिए अच्छा आहार है यह बालों के लिए एक सुपर फूड के रूप में कार्य करता है और अगर इसका नियमित रूप से सिवन किया जाए तो यह बालों की विभिन समस्या हैं जैसे की दो मुहे बाल, ब्रिटल हेर, सुशक बाल, बालों का जढ़ना इत्यादी को रोकने में मदद कर सकता है बालों का जढ़ना हम में से ज़्यादा तर लोगों के लिए बड़ी समस्या है यदि आप इस तरह की समस्या से पीडित हैं तो ट्राइडेट्स का दैनिक रूप से उपयोग करें यह आपके बालों को जढ़ने से रोकेगा इसका कारणिया है कि छोहारे पोशक्ततों से भरपूर हुआ करते हैं जो बालों के स्वास्थ के विकास के लिए जरूरी होते हैं और बाल की जढ़ों से लेकर स्कैल्प तक को पोशन प्रदान करते हैं इससे आपको मजबूत बाल प्रदान करने में मदद मिलती है और बाल स्वस्थेवं चमकदार होते हैं लेकिन इसके साथ-साथ आप सही धंग से इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसके कुछ एक नुकसान भी हो सकते हैं जिसके बारे में हम आप सभी को बता रहे हैं यदि आपका शुगर लेवल अधिक बना रहता है तो आपको छुआरे का सेवन नहीं करना चाहिए यदि आप वजन को कम करने वाले डाइट पर हैं तो भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह आपका वजन बढ़ा सकता है छुआरे का अधिक सेवन करने से पेट दर्द हो सकता है कुछ लोगों को इसके सेवन से इलर्जी भी हो सकती है यदि आपको इसके सेवन से कोई परेशानी होती है तो आप इसका सेवन बंद कर दें क्योंकि यह इलर्जी रियक्षन हो सकता है तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए एक बेहद ही महतोपून जानकारी लेकर के आये थे छुहारे और खजूर के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस् लियर स्प्टन